Hello Friends, Welcome to Pooja Classes आज मैं डिसकस करने वाले हूँ पेपर वनगे टीजिंग अबिट्यूट के बारे में कि उसके अंदर हमें कौन-कौन से टॉपिक कवर करने हैं तो हमें 5-6 टॉपिक कवर करने हैं फर्स टॉपिक है कंसेप्ट टीजिंग का क्या कॉनसेप्ट होता है फॉर्मल, इन्फॉर्मल डिफरेंट डिफरेंट टीजिंग के कॉनसेप्ट होते हैं वो क्या क्या है पर नेचर, टीजिंग का कैसा नेचर है टीजिंग का नेचर कैसा है इस्टूडेंट के लिए उसका characteristics क्या है, दूसरा हमारा है teaching methods, teaching कितने methods होते हैं, पढ़ाने के कितने methods होते हैं, and teaching aids क्या है, इसके लावा learner characteristics, learner characteristics क्या है, सीखने की characteristics क्या है, फिर ए classroom situation management, एक classroom situation management कैसे handle करना है, क्या है उसका, और हमारा e-point है learner's evaluation, learners का evaluation क्या हो रहा है, अब इसके बाद last दिक आप सुचरा मिस्क्लिनेच TOPICS किया है, मिस्क्लिनेच TOPICS हमारा जिसे कि GK का एक Question Steps में included होगा, ठीक है, उसमें कुछ जैसे कि पूढ़ेगा, Cheer Stands 4, Cheer Stands क्या पे करता है, वह आपको पताना पढ़ेगा कि Cheer Stands कहां पे होता है, ठीक है Friends, Sight Stands कहां पर होता है जैसे कि national literacy mission was established कब हुआ था ठीक है friends education TV was first introduced in India कब हुआ था थोड़े से GK के question जो कि आप करेंट affair से easily मिल जाएंगे या फिर आप best Pearson की book से follow करो गए तो वहाँ उसमें भी Miss Cleans की कुछ questions उन्होंने डाल रखे है ठीक है friends तो आप ये topics cover कर लो definitely आपका net clear हो जाएगा okay friends so best of luck all of you अगर आपको मेरा video पसंद आया तो please इसे like और subscribe करना ना भूले पूजा channel में आपका स्वागत है okay friends bye